नाराज हुए छट बढ़ती SP के सामने लगे नितिस्कुमार मुर्दाबाद के नारे छट पूजा का आर्ट दूसरा दिन है और आज साम में खरना की पूजा की जाएगी इसके लिए काफी संख्या में छट बढ़ती और उनके परजन गंगा नदी के किनारे गंगा जल लेने पहुँचे थे वही आज सुवा मुक्मंति नितिस्कुमार पटना के आर्ट ब्लोक में दिघा के बीच जिर्मादीन सरक पनिर्मान निरचन कर रहे थे CM के केबल कोट की बज़ा से दिघा से पहले यातायात रोग दिया गया था यातायात रोगने के बज़ा से लोग को गंगा जल लेकर ट्रफिक जाम में फसे रहे इस बज़ा से छट पढ़ती नाराज हो गए और जमकर CM नितिस्कुमार के खिलाब मुर्दाबाद के नारे लगाने लगे भीर ने एक साथ CM नितिस्कुमार मुर्दाबाद के नारा लगाया इस बग सीटी एसपी स्वन परभाद भी मौजुद थे उनकी मौजूदी में भीर ने नारा लगाया हाला कि केबल कोट के गुजर जाने के बाद याताया सुचारू रूप से चालू हो गया और लोग का गुस्सा थम गया लोग के बीच काफी नाराज़ी देखी जा रही है भीर में सामिल कुछ लोग ने कहा कि छट बर्त के लिए हम गंगा जल लेने गया थे कुछ लोग गंगा जल लेने जा रहे थे ऐसे में सी एम के केबल कोट की वज़े से यातायात रोप दिया गया यातायात रोप के जाने कि कई किलो मेटर लंबा जाम लग गया था इससे लोगों को कापी परसानी हुए लोग पांच घंटे जाम में फंसे रहे लोग का काना था कि छट बर्टिक के दिन सीम को निकलना था तो केबल कोर्ट के लिए यातायात रोपना लोग की परसानी में डानने वाले बात है मुक मंत्री नीति सुमान ने गुरू बार को दूसरी बार दाना पूर के नासिलन पटना सीथी इस्तिक दंदम घाट तक चट के लिए प्यार के घाटो का निक्चन किया है मिल्चन के बाद मुक मंत्री ने कहा कि तिन घाटो पर पूजा होनी है वहां सारे इंतजाम हो गए है मुक मंत्री ने इस्टीमर से लगवग ध्राई गटे तक घंगा के घाटो का निक्चन किया है दोरा नुह मौके पर मौजिद आप सरोक निदेश देते हुए भी देखें उन्होंने कहा कि छटबर्तियों के लिए घाट पर आने जाने की सुखम रास्ते का परवंदन किया जाए साथ ही पार्किंग की भी इंतजाम हो उन्होंने कहा कि पानी की गहराई बताई जाने के लिए जो बैरिकिटिंग की जा रही है वह थाई धंगसे की जाए